तो फ्रेंड्स, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था डबल ऑफसेट का ऊपर। देखिए ये वाला है, ये हमने आपको बना के दिखाया था वीडियो में। इसको हमने यहाँ से ऐसे इस तरीके से इसको मैच आपको जो है करके दिखाया था, ठीक है। तो आपने अगर उस वीडियो को अभी तक देखा नहीं तो वीडियो को जो है आप देख सकते हैं, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में दे दूंगा, ठीक है। तो उस वीडियो में मैंने आपको बिल्कुल डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि कैसे जो है डबल ऑफसेट बनाया जाता है। अगर आपको ये भी नहीं पता है कि डबल ऑफसेट क्या है तो वो भी मैंने वीडियो जो है अलग से बनाया हुआ, वो आप चाहे तो देख सकते हैं। सभी आपको आई बटन में मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं वीडियो के। तो आज इस वीडियो में बेसिकली ये बताने वाले हैं कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब आप मतलब डबल ऑफसेट बनाते हो तो उसमें जो है आपको पाइप कटिंग करना पड़ जाता है, डबल ऑफसेट हो या फिर single offset हो, ठीक है। तो उसमें आपको जो है पाइप कटिंग करना पड़ता है। देखिए हमने पिछले वीडियो में पाइप कटिंग भी किया था, शायद आपने उस वीडियो को देखा होगा तो आपको याद भी होगा, और नहीं देखा है तो एक बार जाके ज़रूर देख लीजिएगा। तो हमने यहाँ पे इस तरीके से इसको पाइप को कटिंग किया था। तो उसमें जो है बहुत सारे लोग जो है कमेंट कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि अगर हमारा पाइप फिक्स रहेगा, मतलब इसको अगर हम नहीं काट सकते अब, तो उसके लिए क्या ऑप्शन है, उसको कैसे बनाएंगे। तो वही बेसिकली आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को जो है आप जरा ध्यान से देखिएगा और इसमें अगर कोई भी डाउट अगर आता है तो आप जो है हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए समझाने के लिए हमने यहाँ पे क्या किया है, ये देखिए हमने यहाँ पे एक जो है ट्रायंगल लाइन डोरी से ही हमने एक यहाँ पे ट्रायंगल बना के रखा हुआ है और इधर से हमने यहाँ तक जो है लाइन डोरी बांध दिया है। हमारा फाइनल जो ट्रेवल पीस होगा वो यहाँ से लेकर के और यहाँ तक होगा, वो हमने जो है क्लियर उस वीडियो में आपको समझा दिया है। तो इसमें जो है हम आपको शॉर्टकट में आपको बताएंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए जब आप मेजरमेंट लोगे, मतलब कि सबसे पहला तो आप जो है मेजरमेंट लोगे इसका ये वाला जो कि हमने आपको बताया था, ये वर्टिकल का जो पीस है हमारा जिसको लंब बोलते हैं, उसका मेजरमेंट लोगे और फिर ये आधार का मेजरमेंट लोगे और फिर उसके हिसाब से आपको ये निकालना है, ठीक है। ये निकालोगे मतलब हाइपोटेनस जिसको कर्ण बोलेंगे, आपको दिख रहा होगा क्लियर। तो ये निकल जाने के बाद अब हमारा फाइनल रहेगा, मतलब यहाँ का हमें ट्रेवल लेंथ निकालना रहेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक जो कि फाइनल रहेगा। तो हमें यहाँ जो है हमें जो है ये वाला निकल चुका है और जब हम इसका मेजरमेंट लेंगे तो इसमें आपको क्या करना है, यहीं पे थोड़ा आपको ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे देखिए आपको करना क्या है। तो मान लीजिए हमने जो है ये जो आप कर्ण देख रहे हैं वो हमने निकाल लिया, ठीक है। और इसका मान लीजिए हमारा एक मेजरमेंट आ गया है, जैसे मैं यहाँ पे आपको ऐसे दिखाता हूँ, ठीक है। ये हमारा है कर्ण मतलब ये वाला आप देखिए, ये वाला हमारा कर्ण है। ओके, ये देख सकते हैं, मैं थोड़ा दूर से दिखाता हूँ, ये वाला, ठीक है, वो ऊपर का पाइप है ये वाला, और ये जो नीचे गिरा है वो लंब है, ये आधार है और ये कर्ण है। तो कर्ण हमने निकाल लिया, ठीक है। तो मान लीजिए ये कर्ण हमारा एक हंड्रेड एम एम पकड़ लेते हैं, ठीक है, सौ एम एम है। उसके बाद हमें यहाँ पे ये जो हमारा आधार है उसका हमें चेक करना है कि कितना आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे अब आपको क्या करना है, तो देखिए ये जब हम टेप से चेक कर रहे हैं तो लगभग कितना आ रहा है, दो सौ बीस एम एम तक आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ दो सौ बीस एम एम। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको मान लेना है कि ये पाइप हंड्रेड एम एम और प्लस है या फिर पचास एम एम और प्लस है। अब ये हमारा कितना आया, दो सौ बीस हमने चेक किया। तो अभी मैं ये मान लेता हूँ कि पचास एम एम हमारा पाइप आगे तक है, तो कितना हो जाएगा, मतलब दो सौ बीस में हम पचास यहाँ पे अगर माइनस करते हैं, पचास अगर माइनस करते हैं तो ये हमारा आंसर आ जाता है एक सौ सत्तर। मतलब कि मतलब कि ये जो हमारा आधार का जो लेंथ है वो एक सौ सत्तर है, है तो दो सौ बीस। यहाँ जैसे हमने अभी चेक किया कि यहाँ से यहाँ तक हमारा लेंथ है दो सौ बीस, लेकिन हमने ये मान लिया कि पचास एम एम हमारा पाइप और आगे तक है, ठीक है। आप मतलब मान लीजिए आपका अगर ये सपोज कीजिए अगर पाँच मीटर आ रहा है, ठीक है, तो आप उसमें जो है पाँच सौ एम एम तक, छह सौ एम एम तक आप जो है इसको मान सकते हैं कि ये प्लस है। मतलब आप अपना हिसाब से जितना चाहे उतना आप जो है इसको मान सकते हैं। अभी आप लास्ट में जब आप इसका कैलकुलेशन देखोगे तब आपको जो है क्लियर समझ में आएगा, ठीक है। तो ये एक सौ सत्तर हो गया, तो उस हिसाब से हमें यहाँ पे इसका कर्ण निकाल लेना है। तो जब आप इसका जो है हाइपोटेनस निकालोगे, कर्ण निकालोगे, तो आपका आंसर आएगा एक सौ सत्तानवे। मतलब ये जो हमारा डिस्टेंस है वो एक सौ सत्तानवे है, ठीक है। तो हमने आपको क्या बताया था कि एक सौ सत्तानवे में अब आपको जो है दो एल्बो सेंटर भी माइनस करना है, वो मैंने आपको उस वीडियो में बताया था, ठीक है। और एल्बो सेंटर हमारा कितना आया था, सैंतालीस एम एम आया था उस वीडियो में मैंने जो आपको बताया था। तो आप वीडियो एक बार देख लीजिएगा तो आपको और भी जो है अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो दोनों को जब हम माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा एक सौ पचास, ठीक है। हमारा एक सौ पचास आ गया आंसर। ये क्या है हमारा, ये हमारा ट्रेवल लेंथ, ओके। अब यहाँ पे समझिएगा, ट्रेवल लेंथ में हमें अभी कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, ठीक है। और उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था कि जो हमारा सैंतालीस एम एम है वो आपको कटिंग करना है, ठीक है। जैसे ये पाइप था, मैं दिखा भी देता हूँ, ये हमारा पाइप था, इसमें ऐसे जॉइंट था, यही पाइप था। तो आप ज़रा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अब मैं जो पूरा वीडियो का निचोड़ है वो मैं आपको बता देता हूँ सिंपल पॉइंट में, एक ही पॉइंट में।
तो जो मैंने आपको पहले बताया था कि जो एल्बो सेंटर है, दो एल्बो सेंटर है, मतलब एल्बो सेंटर इंटू टू का जो आंसर आया था उसको आपको यहाँ पे मैंने कटिंग करने के लिए बताया था। लेकिन इस वीडियो में मैं जो है कटिंग मतलब नहीं करना है, तो तो कैसे बनाएंगे, तो आपको क्या करना है, जितना आपको एल, जितना आपका एल्बो सेंटर आ रहा है, जैसे सैंतालीस आ रहा है तो सैंतालीस आपको पहले ही माइनस कर लेना है। जैसे हमने यहाँ पे पचास किया है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको सैंतालीस में पहले ही माइनस कर लेना है और उस हिसाब से फिर आपको इसका जो आधार है वो लेना है और फिर ये वाला देखिए ये लंब लेना है और उसी हिसाब से कर्ण ले लेना है, आपका पीस जो है बराबर मैच कर जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। और डिग्री वगैरह के ऊपर पहले भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, हाइपोटेनस कैसे निकालना है, सारा जो है वीडियो यूट्यूब पे मौजूद है। तो आपको जिस भी टॉपिक पे वीडियो देखना है सिंपली आपको यूट्यूब पे बोलना है कि डिग्री कैसे निकाले Fitter Ki Puri Jankari, या फिर ऑफसेट कैसे बनाए Fitter Ki Puri Jankari, या फिर अगर आपको और भी वीडियो देखना है जैसे माइटर बेंड कैसे बनाए Fitter Ki Puri Jankari, तो आपको जिस भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप जो है बोल सकते हैं यूट्यूब पे, तो आपको जो है वो वीडियो मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.